हेलो डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम गोल्डी सिंह और आज मैं आपको जीन प्याजे के सिद्धांत से कुछ प्रमुख शब्दों पर चर्चा करेंगे जो परीक्षा के दृष्टि से इम्पोर्टेंट है और इससे जीन प्याजे के सिद्धांत से हर साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उसमें कुछ ऐसे शब्द आते हैं जिनका अर्थ बच्चों को पता नहीं होता है और क्वेश्चन सरल होते हुए भी वो गलत करके आते हैं। तो आज हम इस वीडियो में सिर्फ उनके जो मुख्य मुख्य शब्द हैं, जैसे स्कीमा क्या होता है, स्कीम्स क्या होते हैं, अहम केंद्रित क्या होता है, मूल प्रवृत्तियात्मक व्यवहार क्या होता है, अविलोमिता क्या होता है, वस्तु स्थायित्व क्या होता है, इन सब शब्दों पे चर्चा करें, करेंगे और इनका अर्थ क्लियर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि संक्रिया क्या होता है। उसमें दिया होता है कि उन्होंने जो संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को चार भागों में बांटा है। पहला है संवेदीय पेशी अवस्था या संवेदी पेशी अवस्था, दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। तो जो उसमें संक्रिया है, संक्रिया का क्या अर्थ है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो सबसे पहले आपको जो उसका शब्द है उस शब्द का अर्थ क्लियर होना चाहिए कि वस्तु स्थायित्व का अर्थ क्या होता है, जीववाद का अर्थ क्या होता है। अगर सबका आपको अर्थ क्लियर है तो आप क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरीके से सॉल्व कर पाएंगे। तो आज हम इस वीडियो में सिर्फ उनके प्रमुख शब्दों पे ही चर्चा करेंगे। ठीक है, तो पहला जो है संक्रिया। संक्रिया किसे कहते हैं? जब किसी भी व्यक्ति या बालक के सामने जब कोई समस्या आती है और समस्या का समाधान करने के लिए वो जिस मानसिक प्रक्रिया से गुजरता है उसे ही हम क्या कहते हैं, संक्रिया कहते हैं। जैसे कि कोई बालक है, किसी वस्तु से खेलता है और वो वस्तु टूट जाती है तो उसे पहले जैसे बनाने की कोशिश करता है, और जैसे पहले जैसे बनाने की जो उस कोशिश करता है तो उसमें जो जिस वो मानसिक प्रक्रिया से गुजरता है तो उसे ही हम क्या कहते हैं, संक्रिया कहते हैं। तो मुझे पता है आपको ये संक्रिया का अर्थ समझ में आ गया होगा। वस्तु स्थायित्व की भावना, जो वस्तु स्थायित्व की जो भावना होती है ये पहली अवस्था में पाई जाती है, न कि दूसरी अवस्था में। बहुत से प्रैक्टिस सेट में गलत दिया गया है कि वस्तु स्थायित्व की भावना पूर्व संक्रियात्मक में अवस्था में पाई जाती है, जबकि ये बिल्कुल गलत है। वस्तु स्थायित्व की जो भावना होती है वो संवेदीय पेशी अवस्था में पाई जाती है। पहली जो जीन प्याजे के जो सिद्धांत है, जो उन्होंने पहली अवस्था दिया है संवेदी पेशी अवस्था, उस अवस्था में पाया जाता है वस्तु स्थायित्व की भावना। ठीक है, तो जो ये इसका अर्थ क्या है, वस्तु का अस्तित्व रहता है भले ही वो वस्तु कोई दिखाई न दे। तीसरा है जीववाद। जीववाद का क्या अर्थ है? बच्चे भ्रमवश खिलौने को जीवित समझते हैं। अगर बच्चे, जो छोटे बच्चे होते हैं, वो खिलौने के साथ देखते हैं, जब वो गुड़िए या गुड्डे के साथ खेलते हैं तो उनके साथ ऐसे एक्टिविटी करते हैं जैसे कि वो ये समझते हैं कि हम जैसे हम बोलते हैं ऐसे ये भी बोलेंगे। तो भ्रमवश भी उन्हें भी ये उनके अंदर भ्रम होता है कि ये भी हमारे जैसे जीवित हैं।
परावर्ती क्रिया। परावर्ती क्रिया से तात्पर्य है कि जिस बच्चे जिस कार्य को सीख जाते हैं उसी को बार बार दोहराते हैं। अगर कोई छोटा बच्चा है और वो किसी कार्य को करना सीख जाता है और उसी चीज को वही उसी क्रिया को बार बार करने की कोशिश करता है तो उसे क्या कहते हैं? परावर्ती क्रिया कहते हैं। अहम केंद्रित, इससे तात्पर्य है बच्चा केवल खुद के बारे में सोचता है, जो स्वयं के बारे में सोचता है उसे हम क्या कहते हैं? अहम केंद्रित। और क्वेश्चन ये पेपर में पूछा गया है कि जो अहम केंद्रित की भावना है जीन प्याजे के सिद्धांत के किस अवस्था के अंतर्गत माना जाता है, तो आप बताएंगे पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। जो जीन प्याजे की जो दूसरी अवस्था है दो से सात वर्ष, तो उसी अवस्था में अहम केंद्रित की भावना पाई जाती है। मूल प्रवृत्तियात्मक व्यवहार, ये क्या होता है? जो व्यवहार होता है वो दो तरह का होता है, एक तो जन्मजात होता है और एक अर्जित। जन्मजात व्यवहार वो होता है जैसे वो जन्म के समय वो योग्यता लेकर के पैदा होता है, जैसे हंसना, रोना, पलक झपकाना आदि। और जो अर्जित व्यवहार होता है वो समाज में रह कर के सीखता है और अपने व्यवहार में परिवर्तन करता है, वो अर्जित होता है। अविलोमीयता या अल्टावीपन, अनुत्क्रमशीलता, ये कभी कभी हमने प्रैक्टिस सेट में जब देखे थे तो यही क्वेश्चन का पूछने का तरीका बस अलग अलग कर दे, कहीं पे अविलोमिता की बात करता है, कहीं अल्टावीपन की बात करता है, अनुक्रमणशीलता की बात करता है। तो आप चीज ध्यान रखिए, तीनों का मीन्स एक ही होता है। इसमें क्या होता है, बच्चे किसी बिंदु पर आगे चले जाने के बाद लौट के वापस नहीं आता। जैसे कि एक छोटा बच्चा है, उससे हम क्वेश्चन आपको उदाहरण देके समझाती हूँ मैं, आप इसे और अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। एक छोटा बच्चा है और उस बच्चे से ये क्वेश्चन पूछा गया कि तुम्हारे कितने भाई बहन हैं, तो उस बच्चे ने जवाब दिया कि मेरे तीन भाई, हम तीन भाई बहन हैं। और फिर उसी से क्वेश्चन पूछने का तरीका बस हमने पलट दिया, अब तुरंत पूछने का जो तरीका हम अलग कर दिए और ये पूछे कि तुम्हारे भाई के कितने भाई बहन हैं, तो वो इस चीज को नहीं बता पाया, यानी उसका अल्टावीपन, यानी उसमें जो अविलोमिता अलग कर दिया हमने इस चीज का। नेक्स्ट है संरक्षण का अभाव। इसमें क्या होता है, बच्चे शुरुआती आकृति में किसी प्रकार का परिवर्तन होने पर शुरुआती आकृति भूल जाते हैं। यानी बच्चे से, बच्चों के सामने अगर ब्लैक बोर्ड पर अगर कुछ बना करके इस तरीके से हम बना करके पूछते हैं कि बच्चे तुम्हें क्या दिखाई दे, तो ये बोलेंगे कि ये एक सर्कल है, उनसे पूछा जाए। अगर इसी में हम कुछ परिवर्तन कर दें, ऐसे से ऐसे करके हम इसमें फूल बना दें और ये पूछा जाए कि जो आपने अब आप क्या देख रहे हो, तो ये बुलाएंगे, बताएंगे कि हम मैं फूल देख रहे हैं। तो ये चीज जो पहली वाली जो आकृति है इसमें थोड़ा सा भी परिवर्तन कर दिया तो इस चीज को वो फिर भूल जाते हैं। तो ये क्या होता है, उनके अंदर संरक्षण का अभाव पाया जाता है। और कभी-कभी क्वेश्चन में ये पूछ लेता है कि जो संरक्षण का अभाव है जीन प्याजे के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था के अंतर्गत आता है, तो आप बताएंगे पूर्व संक्रियात्मक अवस्था।
विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण होता है और एक केंद्रीकरण, दोनों में अंतर समझिएगा। जो केंद्रीकरण होता है किसी किसी एक बिंदु पर अपने विचार को केंद्रित करना, वो केंद्रीकरण होता है। अब विकेंद्रीकरण से तात्पर्य है एक ही समय में किसी वस्तु या विचार के कई पक्षों पर ध्यान देना। आप ध्यान रखिएगा, केंद्रीकरण है वो किस जीन प्याजे के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था के अंतर्गत आता है। तो अगर केंद्रीकरण की बात करें तो आप लगाएंगे पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। अब विकेंद्रीकरण की बात करें तो आप लगाएंगे अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ये छोटी छोटी चीज आप विशेष इस पे ध्यान रखिएगा कि केंद्रीकरण क्या होता है, विकेंद्रीकरण क्या होता है। तो जो आप पेपर सॉल्व करेंगे तो बहुत ही इजी तरीके से आप क्वेश्चन को सही कर पाएंगे। ठीक है। अनुकूलन, अनुकूलन से क्या तात्पर्य है? प्याजे के अनुसार बालकों में वातावरण के साथ समायोजन करने की जन्मजात प्रवृत्ति होती है, जिसे अनुकूलन कहते हैं। और जो इसकी दो उपक्रियाएं होती हैं, पहला तो है आत्मसातकरण, दूसरा है समायोजन। इससे भी क्वेश्चन सी टेट में बहुत बनते हैं। तो देखिए आत्मसातकरण क्या होता है? जब बच्चा अपने पूर्व ज्ञान का सहारा लेकर नई क्रिया सीखता है तो उसे हम इसे हम आत्मसातकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? आत्मसातकरण। अब आपको एक छोटा उदाहरण देके अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करती हूँ। देखिए, एक छोटा बच्चा होता है, अपने पापा के साथ घूमने जाता है बाहर, और वो एक आसमान में एक पतंग को उड़ते हुए देख करके वो अपने पापा से बोलता है, पापा वो देखिए आसमान में एक पंछी उड़ रहा है। तो उनके पापा ये कहते हैं, बेटा वो पंछी नहीं है, वो एक पतंग है। तो उसने क्या किया, उस पंछी शब्द में उसने जो उसने अपने पूर्व ज्ञान में जोड़ जोड़ करके उस चीज को सीख, सीखा है कि पतंग भी उड़ता है, उसे ही हम क्या कहते हैं, आत्मसातकरण कहते हैं। दूसरा है समायोजन। समायोजन से तात्पर्य है इसमें पूर्व ज्ञान काम नहीं आता है, बल्कि बच्चा नए ज्ञान के लिए अपने व्यवहार में ही परिवर्तन कर समायोजन कर लेता है। नेक्स्ट है स्कीमा। स्कीमा से तात्पर्य ऐसी मानसिक संरचना से है जिसका सामान्यीकरण किया जा सके। स्कीम्स, स्कीमा और स्कीम्स में समझने की कोशिश कीजिएगा आप, ठीक है। स्कीम्स क्या होता है? व्यवहारों का संगठित पैटर्न जिसे आसानी से दोहराया जा सके स्कीम कहलाता है। जैसे बच्चे का जैसे बच्चे का स्कूल के लिए तैयार होना, नाश्ता करना, स्कूल बैग पैक करना आदि स्कीम्स के उदाहरण हैं। ध्यान दीजिए स्टूडेंट, हमने यहाँ पे दो क्वेश्चन भी रखे हैं, आप इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रिय गामक अवस्था किसके साथ संबंधित है?
पहला है सामाजिक मुद्दों से सरोकार, अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण, तार्किक रूप से समस्या समाधान की योग्यता, विकल्पों विकल्पों के निर्वाचन और विश्लेषण करने की योग्यता। ये जो चार ऑप्शन है, इसमें से कौन सा सही होगा बताइए आप। इसमें है अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण। जो ये होता है इंद्रिय गामक अवस्था, इसमें जो बच्चे होते हैं अनुकरण करके सीखते हैं, जो उनका मानसिक निरूपण होता है वो अनुकरण अनुकरण करने की योग्यता होती है उनके अंदर। वो किसी को देख करके कार्य करने की कोशिश करते हैं, देख कर सीखने की कोशिश करते हैं, तो अनुकरण स्मृति के अंतर्गत आएगा। और जो अगर पूछता है तार्किक रूप से समस्या समाधान की योग्यता, तो ये तो हमारा आ जाएगा अमूर्त चिंतन की योग्यता, ये चौथे अवस्था के अंतर्गत आएगा। विकल्पों का निर्वाचन और विश्लेषण करने की योग्यता, ये हम ये भी हमारा चौथे अवस्था के अंतर्गत आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर दूसरा, बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन सृजन करते हैं, इन इसका श्रेय किसको जाता है? ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है टेट में भी और सी टेट में भी। बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ को सृजन करते हैं, इसका इसका श्रेय किसको जाता है? प्याजे को, पावलोव को, कोहलबर्ग को, स्किनर को। तो इसमें पहला ऑप्शन सही है, प्याजे को। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो अपने ग्रुप में अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर करें। अगर पहली बार मेरे चैनल पर इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।